इस वीडियो में जो हम बुंदेसलीगा का एक मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Mainz vs Dortmund के बीच। मैच का वेन्यू होगा माइंज, रात में 11 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बोरुसिया डॉर्टमंड आप जानते होंगे बुंदेसलीगा जो जर्मनी में खेली जाती है वहाँ का one of the top club माना जाता है alongside Bayern Munich and RB Leipzig. और जो माइंज क्लब है ये एक वहाँ का मिड टेबल का क्लब है। फिलहाल इस सीजन भी हर सीजन की तरह डॉर्टमंड जो है यहाँ पे टाइटल रेस में बायर्न म्यूनिख को चैलेंज दे रहा है। ऑल्दो ये बहुत ज़्यादा टाइटल्स नहीं जीतता, लेकिन ये लगभग हर सीजन यहाँ पे बायर्न म्यूनिख को टाइटल रेस में चैलेंज देता है। फिलहाल ये सेकंड पोजीशन में है, 25 में अपने 17 मैचेस जीते हैं, दो ड्रॉस छः लॉसेस हैं, बहुत अच्छे 65 गोल मारे हैं, सिर्फ 37 इन्होंने कंसीड किए हैं और 53 इनके पॉइंट है। लेकिन दोस्तों अभी भी ना इनकी होप्स बरकरार है टाइटल की। उसका मेन रीजन है, एक तो इनके पास एक ये मैच इन हैंड है, आप देखिए 26 मैच बायर्न के, इनके 25 मैच है, और अगर ये आज वाला मैच जीत जाते हैं तो इनके हो जाएंगे 56 पॉइंट, फिर इन दोनों क्लब्स की लीड रह जाएगी सिर्फ चार पॉइंट्स की। तो क्या होगा अगर डॉर्टमंड आगे के कुछ मैचेस लगातार जीतता है और बायर्न के एक दो मैचेस खराब होते हैं ना, तो यहाँ पे डॉर्टमंड के पास चांस बन जाता है ये टाइटल, मतलब टाइटल रेस में बायर्न से आगे निकल सकता है, क्या भरोसा टाइटल भी जीत जाए। तो इस वजह से अब मोस्टली मैचेस जितने भी डॉर्टमंड खेलेगा सब उनके लिए इंपॉर्टेंट होंगे अगर यहाँ पे इनको टाइटल रेस में बने रहना है। तो ऐसे मैचेस तो जो मिड टेबल या बॉटम टेबल की टीम्स है उनको श्योरली हर हाल में जीतने ही पड़ेंगे। माइंज एक मिड टेबल की साइड है, मैंने आपको बताया प्रॉपर मिड टेबल में टेंथ पोजीशन में चौबीस में दस मैचेस जीती है, चार ड्रॉज हैं, दस लॉसेज हैं, थर्टी फाइव गोल मारे, ठीक ठाक कहा जाएगा परफॉर्मेंस, ट्वेंटी नाइन कंसीड किए, ठीक ठाक है, और थर्टी फोर इनके पॉइंट है। माइंज ना तो अब रिलीगेट हो सकती है और ना बहुत ऊपर टॉप फाइव सिक्स में पहुंच सकती है। मेरे अकॉर्डिंग ये मिड मिड टेबल में सीजन फिनिश करेंगे। तो अभी तक इन्होंने ठीक ठाक किया है, डिफेंसिव ऑफेंसिव वाइज बहुत अच्छा भी नहीं किया है, बहुत खराब भी नहीं किया है, एक जैसे प्रॉपर मिड टेबल की साइड होती है वैसा ही इन्होंने परफॉर्मेंस किया है। फिलहाल आप पॉइंट्स टेबल देख के समझ गए होंगे डॉर्टमंड इस मैच में फेवरेट होने वाली है। रिसेंट फॉर्म डॉर्टमंड की देखेंगे, लास्ट तीन जो मैचेस उन्होंने बुंदेसलीगा में खेले हैं, बीच में एक यूरोपा लीग टू टू ड्रॉ खेला, उसको बात नहीं करूंगा मैं। लास्ट तीन मैचेस बुंदेसलीगा में सिक्स नील मोनशेग्लाडबाख को रहा, बहुत बड़ी विक्ट्री थी। उसके बाद वन वन ड्रॉ ऑक्सबर्ग से और पिछले मैच में वन नील की विक्ट्री है आर्मीनिया बेलेफील्ड से। तो लास्ट तीन मैचेस में एक भी लॉस नहीं है, दो विक्ट्री से एक ड्रॉ है, यानी कि ठीक ठाक इनका परफॉर्मेंस रहा है रिसेंट कुछ मैचेस में। जबकि माइंज ने थोड़ा इनकंसिस्टेंट सा परफॉर्मेंस हो गया है। लास्ट तीन मैचेस आप देखेंगे one one draw Freiburg, three two से विक्ट्री लेवरकुसन, लेकिन पिछले मैच में यूनियन बर्लिन ने इनको थ्री वन से हरा दिया। तो पिछले तीन मैच में एक विक्ट्री भी है, एक ड्रॉ भी है और एक लॉस भी है, जिसे कि कहा जाएगा एक इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस। इस सीजन इन दोनों क्लब्स के बीच एक मैच हुआ जो कि थ्री वन से डॉर्टमंड ने अपने घर में माइंस को हराया था। उस मैच में मार्को रोइस ने स्कोर किया था और अर्लिंग हालैंड जो इनके टेलिस्मैन है उनने दोनों गोल मारे थे, जबकि यहाँ से बुरकार्ड ने गोल स्कोर किया था। फिलहाल इस मैच में अवे फ्रॉम होम जरूर है डॉर्टमंड, लेकिन उनके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट मैच है क्योंकि उनके पास मोटिवेशन है मैच को जीतने की, टाइटल रेस में हो, तो मेरे अकॉर्डिंग वो इस मैच में क्लियर कट फेवरेट होंगे। स्क्वाड क्वालिटी में भी वो फार बेटर है माइंस के कंपैरिजन में।
बट अगर आप ग्रैंड लीग खेले ना, कुछ कॉम्बिनेशन, एक दो कॉम्बिनेशन माइंस फेवर के भी ले जाना, अपने घर में मे बी उलटफेर कर दे माइंस, क्योंकि ठीक ठाक टीम वो भी है और क्या भरोसा एक नैरो वन नील टाइप की विक्ट्री प्रोड्यूस कर ले। तो जीएल में एक दो कॉम्बिनेशन माइंस फेवर के डालना, लेकिन मैक्सिमम कॉम्बिनेशन वहाँ भी डॉर्टमंड फेवर के ले जाना। फिलहाल के लिए स्मॉल लीग में तो हम डॉर्टमंड को ही फेवर करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। तो अभी प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में। वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं प्रोबेबल लाइनअप की। पहले फेवरेट्स डॉर्टमंड की बात करते हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स होंगे। मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करने वाला हूँ स्मॉल लीग में, यानी कि सेवन। अब डॉर्टमंड के लिए ना दोस्तों बहुत सारे मेन प्लेयर्स इंजर्ड और बाहर भी है, डाउटफुल भी हैं, तो देखते हैं वो कौन कौन है। थॉमस मुनियर, मोरे, मार्को रोइस जो इनके कैप्टन है, one of the best player है इस साइड के, वो भी अनअवेलेबल है। गुरेरो हो गए, मुकोको है, शैम्सरन है, जगडऊ है, हमल्स और अकेंजी इस मैच में डाउटफुल है। तो इतने सारे मेन प्लेयर्स है, खासतौर पे मार्को रोइस हो गए, हमल्स हो गए, अकेंजी हो गए, गुरेरो हो गए, ये सभी मेन टीम के प्लेयर्स हैं। तो इतने बिना प्लेयर्स के बिना यहाँ पे डॉर्टमंड खेलेगी, तो देखते हैं कैसा करते हैं। स्टिल ये फेवरेट होगी क्योंकि इनके पास स्क्वाड में बहुत ज़्यादा डेप्थ अवेलेबल है। तो फिलहाल इनकी इलेवन देखते हैं। कोबल इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर है, फिलिक पेथलाक, एमरी चैन, पोंग्राचिच और निकोला शुल्स। अभी के लिए दोस्तों ना मुझे डॉर्टमंड की बैकलाइन में उतनी क्वालिटी नहीं नजर आ रही है, क्योंकि जो इनके मेन डिफेंडर होते हैं, चैन तो खेलते हैं, हमल्स हो गए, अकेंजी हो गए, राफेल गुरेरो हो गए, मुनियर हो गए, ये सभी शायद इस मैच में अनअवेलेबल हैं। तो अगर ये बैकलाइन खेलती है ना, वैसे जनरली क्या होता है मैं आपको कहता है चार के चार या चार में से तीन पिक करना, बट अगर ये बैकलाइन खेलती है तो आप यहाँ पे इनके मिडफील्डर और अटैकिंग प्लेयर पे ज़्यादा फोकस करके ना डिफेंडर थोड़े शॉर्ट भी कर सकते हैं। फिलहाल इन चार में मैं आपको रिकमेंड करूंगा मिनिमम दो तो आप श्योरली पिक कीजिए, आप तीन पिक करते हैं वो भी एक अच्छी स्ट्रेटेजी रहेगी। अगर आप चार पिक करते हैं ना तो मे भी ऐसा हो सकता है कोई ना कोई आप पोटेंशियल गोल स्कोरर ड्रॉप करें, क्योंकि इनके पास अटैकिंग प्लेयर्स बहुत अच्छे हैं। तो फिलहाल के लिए मिनिमम तीन आप पिक कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी के लिए दो ही डिफेंडर पिक कर रहा हूँ इन चार में, और मैं साथ में ले गया हूँ एक गोलकीपर, क्योंकि माइंस से भी डिफेंस सेक्शन में मुझे अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं एक दो, तो मैं इनका गोलकीपर कोबल ले गया हूँ और मैं इनके दो डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। बट कहीं ना कहीं हॉलैंड वापस आ गए, मुझे लग रहा है माइंस का गोलकीपर अच्छे से कर सकता है, लेकिन मजबूरी है क्योंकि माइंस से दो तीन इतने अच्छे ऑप्शन है डिफेंस सेक्शन में जिनको भी हम मिस नहीं कर सकते। और यहाँ पे इनके डिफेंस में कोई ऐसा एमरी चैन के हटाने के बाद कोई ऐसा कंसिस्टेंट प्लेयर अगर ये बैकलाइन खेलती है मुझे नजर नहीं आ रहा। फिलहाल इनके डिफेंस में एमरी चैन मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे, फॉर्मर लिवरपूल प्लेयर हैं, डिफेंसिव वाइज बहुत अच्छे हैं, हेडर्स में अच्छे हैं। और सबसे मेन बात, अभी जब अर्लिंग हॉलैंड फील्ड में नहीं होते ना, मतलब ये इंजरी के कारण बाहर रहे, उस टाइम में मार्को रोइस भी फील्ड में होते थे, लेकिन पेनाल्टी एमरी चैन ही लेते थे और इन्होंने तीन पेनाल्टीज लिए उस टाइम में। तो मे बी ऐसा भी हो सकता है चाहे एम आ, क्या नाम है अर्लिंग हॉलैंड इंजरी से कमबैक कर रहे हैं, क्या भरोसा जल्दी सब्स्टिट्यूट हो जाए, पेनाल्टी होगी, चैन पेनाल्टी भी ले लेंगे, तो चैन वैसे ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नंबर टू चॉइस मेरी अभी के लिए शुल्स हैं। शुल्स लेफ्ट साइड से अच्छे प्लेयर है, अटैकिंग वाइज अच्छे हैं, डिफेंसिव वाइज ठीक ठाक हैं, बाकी ये लेफ्ट वाली फ्री किक भी लेते हैं कभी कभी, जिससे क्या भरोसा रैंडम गोल्स मार दे। पुंगरा के पसलाक इनको इतने मौके नहीं मिलते, इन पर उतना भरोसा नहीं है, ये मेन चॉइस प्लेयर्स नहीं है, वो तो हैमल्स अगेंजी नहीं खेल रहे, इस वजह से खेलेंगे। दोनों ने बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं किया, स्टिल आपको तीसरा पिक करना है, मे बी पोंगराचिच मेरी थर्ड चॉइस रहे और पसलाक मेरी लास्ट चॉइस रहेंगे। फिलहाल के लिए मैं गोलकीपर चैन और शुल्स के साथ जा रहा हूँ। डिफेंसिव मिडफील्ड में दाऊद और बेलिंगम खेलेंगे। Dahoud proper defensive minded player है, प्लेयर तो ठीक ठाक है, डिफेंसिव वर्क करता है और कभी कभी असिस्ट कर देता है, लेकिन अभी के लिए इनसे ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं तो मैं अभी के लिए इनको इग्नोर कर रहा हूँ। बेलिंगम मैं मस्ट पिक कहूँगा। मिडफील्ड में एकमात्र ऑप्शन जो मैं पिक करूँगा वो है जूड बेलिंगम, बहुत बहुत टॉप क्वालिटी प्लेयर है, फ्यूचर स्टार है, आपको फ्यूचर में मे भी किसी बड़े प्रीमियर लीग क्लब में दिखाई देगा। अभी सिर्फ नाइनटीन ट्वेंटी ईयर्स ओल्ड है, डॉर्टमंड में खेलता है, इंग्लिश नेशनल टीम में भी खेलता है। ये बंदा डिफेंसिव वर्क भी करता है, गोल्स भी मारता है और असिस्ट भी करता है, तो एक कंप्लीट मिडफील्डर है बेलिंगम। तीन गोल छह असिस्ट कर चुका है, श्योरली मैं इनको पिक करने वाला हूँ। अब अटैकिंग मिडफील्ड में जूलियन ब्रांड खेलेंगे, ये भी मस्ट पिक रहेंगे, बहुत अच्छा क्वालिटी प्लेयर है जूलियन ब्रांड। और ये इस सीजन मतलब एक तरीके से पिछले सीजन ऐसा लग रहा था कि ये क्लब छोड़ के चले जाएगा, उतने मौके नहीं मिले, लेकिन इनके न्यू मैनेजर है, उन्होंने बहुत चांस दिए और इस सीजन इन्होंने गोल्स भी मारे, असिस्ट भी किए हैं, पांच गोल छह असिस्ट कर चुका है और डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी कहीं ना कहीं कर देता है। तो मैं अभी बेलिंगम के अलॉन्ग साइड ब्रांड भी पिक करूंगा। अर्लिंग हॉलैंड बताने की जरूरत नहीं है, वर्ल्ड के one of the best striker में अभी से काउंट होने लग गए हैं। इनको फ्यूचर बैलन डॉर विनर टॉट किया जा रहा है, बहुत टॉप क्वालिटी प्लेयर है और ऐसा उम्मीद लगाई जा रही है कि जैसे अभी मेसी रोनाल्डो की राइवलरी होती है, फ्यूचर में हॉलैंड और एम्बापे की ऐसी राइवलरी हो सकती है। आप देखिए सोलह गोल पाँच असिस्ट किए हैं और सिर्फ हाफ सीजन खेला है, हाफ सीजन ये बंदा बाहर रहा है, स्टिल सोलह गोल मार दिए, बहुत टॉप क्वालिटी प्लेयर है, पांच असिस्ट कर चुका है, किसी भी अपोनेंट के अगेंस्ट कभी भी हैट्रिक तक मार सकता है और ये फील्ड में होगा तो पेनाल्टी टेकर भी होगा। श्योरली मैं पिक करूंगा, एक टॉप कैप्टनसी ऑप्शन होगा इस मैच में अर्लिंग हॉलैंड। अब दो प्लेयर है, एक है मारियस वुल्फ, एक है डॉनी मालेन। डॉनी मालेन ये बंदा डच लीग से आया था, इस सीजन बहुत एक्सपेक्टेशन थी, उतना अच्छा नहीं किया लेकिन रिसेंटली अच्छा कर रहा है, चार गोल तीन असिस्ट कर चुका है, फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है। या आप इनके साथ जा सकते हैं, ज़्यादा सेफ रहेंगे क्योंकि इनके पास पेस भी अच्छी है और अब तो हॉलैंड भी है, हॉलैंड के लिए भी सर्व करेंगे। या आप एक पॉइंट ले सकते हैं मारियस वुल्फ नाम के प्लेयर पे, रिसेंट फॉर्म इस प्लेयर की भी अच्छी है, बट इस प्लेयर का ऐसा मैंने देखा अगर गोल असिस्ट नहीं आया शायद उतने पॉइंट ना दे, लेकिन ये आपको मिडफील्ड सेक्शन में मिलेगा। डॉले मालेन आपको मिलेगा फॉरवर्ड सेक्शन में। अगर आप मालेन पिक करते हैं ना, हॉलैंड और ब्रांड पहली फॉरवर्ड सेक्शन में आप मालेन भी पिक कर लेंगे तो आप अपोनेंट माइन से एक भी फॉरवर्ड प्लेयर नहीं रह पाएंगे, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। बट फिलहाल के लिए मैं अभी के लिए मालेन के साथ ही गया हूँ, मुझे इन पर ट्रस्ट है, बट आप इनको ड्रॉप करके वुल्फ जैसे प्लेयर पे भी पॉइंट ले सकते हैं। दो गोल्स लास्ट तीन चार मैचेस में मारे हैं, क्या भरोसा फिर से गोल मार दे। तो ये डॉर्टमंड की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है हॉलैंड है, ब्रांट है, बेलिंगम है, चैन है, शुल्ज है, ये पांच प्लेयर इंपॉर्टेंट है। अभी मैं गोलकीपर सिक्स पिक कर रहा हूँ, सेवन्थ में मालेन के साथ जा रहा हूँ। आप मालेन वाले प्लेस में वुल्स को पिक कर सकते हैं, या आपको लग रहा है दोनों फ्लॉप जाएंगे आप मेमो दाऊद के साथ जा सकते हैं। फिलहाल ये इनके सीजन के स्टेट हैं जर्मन बुंदेसलीगा के। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं माइंस की, तो सेंट जस्टे और डेहमन इन इस मैच में बाहर हैं और हैक और कोहर इनके दो प्लेयर्स इस मैच में सस्पेंडेड हैं। तो इनकी इलेवन देखते हैं। जेंटनर इनके गोलकीपर होंगे, थ्री इन द बैक में खेलते हैं टॉयर, बेल और नियाकाटे इनके तीन सेंटर बैक होंगे। इसके अलावा जो इनके दो विंग बैक्स है विडमर और एरॉन मार्टिन करिकोल, ये पांचों बंदे आपको मिलेंगे फैंटेसी प्लेटफॉर्म में डिफेंस सेक्शन में। अब दोस्तों इनके डिफेंस में ना सबसे पहले तो मैं टॉयर और बेल को हटा रहा हूँ, इन दोनों के ज़्यादा खास स्टैंड नहीं है, इनको मैं पिक नहीं कर रहा हूँ। बट विडमर हो गए, नियाकाटे हो गए और एरॉन मार्टिन हो गए, ये तीन बहुत अच्छे प्लेयर्स हैं। आई थिंक इस वजह से मैं उनके दो डिफेंडर पिक किए डॉर्टमंड के, कि मैं दो प्लेयर यहाँ से पिक कर सकूँ डिफेंस में। वैसे अगर आपको लग रहा है डॉर्टमंड इनको थ्रेश करेगी, ज़्यादा डिफेंडर पिक मत करना, लेकिन मुझे इनके अटैकिंग सेक्शन से ज़्यादा क्वालिटी यहाँ पे लग रही है, तो मैं इन तीन में दो के साथ जाऊँगा। फिलहाल इन तीनों में मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे निया खाटे। डिफेंसिव स्टैट ठीक ठाक है, लेकिन इनकी मेन बात क्यों पिक कर रहा हूँ ना मैं, ये इस टीम के मेन चॉइस पेनाल्टी टेकर है कैप्टन होके। तो अगर आपका सेंटर बैक पेनाल्टी ले रहा है, बहुत रेयरली देखने को मिलता है, लेकिन ये पेनाल्टी टेकर है, कैप्टन भी है और डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, हेडर्स में अच्छे हैं, तो इनको मैं श्योरली पिक करूंगा अभी के लिए इस टीम से। बाकी मेरे पास विडमर और मार्टिन बचे। मार्टिन ने पिछले मैच में एक बहुत अच्छा फ्री किक में गोल मारा, ठीक ठाक है, लेकिन मैं जाऊंगा विडमर के साथ। आपको यूरो याद होगा, स्विट्जरलैंड नेशनल टीम में थे, वहाँ बहुत अच्छा इन्होंने असिस्ट बहुत असिस्ट प्रोवाइड किए थे, डिफेंसिव वर्क भी अच्छा खासा किया था और यहाँ पे भी ये बंदा अच्छा कर रहा है, दो गोल तीन असिस्ट कर चुका है। जिस पोजीशन से खेल रहा है वहाँ से डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क कर सकता है और क्या भरोसा रैंडम क्लीन शीट आ गई उसके भी पॉइंट दे देगा। तो अभी के लिए मैं निया काटे विडमर के साथ जा रहा हूँ। अगर आप डॉर्टमंड से तीन प्लेयर पिक करें तो सिर्फ आप निया काटे विडमर में किसी एक के साथ जा सकते हैं। अब ये जो दो डिफेंसिव मिडफील्डर है, स्टार्क हो गए, बरेरो हो गए, इन दोनों को मैं पिक कर रहा हूँ। दोनों के डिफेंसिव नंबर्स बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है और मिडफील्ड सेक्टर में मुझे दोनों अच्छे ऑप्शन लग रहे हैं, क्योंकि फॉरवर्ड में मेरे पास स्पॉट ही नहीं है, वहाँ मैं ऑलरेडी तीन डॉर्टमंड से प्लेयर ले रहा हूँ, तो मैं अभी के लिए बरेरो स्टार्क दोनों को पिक कर रहा हूँ। स्टार्क तो कभी कभी रैंडम गोल्स असिस्ट भी कर देता है, इस बंदे ने एक गोल तीन असिस्ट किए हैं। तो बाकी ली हो गए, ओनिसिवो हो गए, बुरकार्ट हो गए, ये तीनों बंदे आपको मिलेंगे फॉरवर्ड सेक्शन में, तीनों गोल असिस्ट कर सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बट अभी के लिए मैं डॉर्टमंड के तीनों फॉरवर्ड प्लेयर पहले से पिक कर रहा हूँ फॉरवर्ड सेक्शन में जो है, ब्रांट हो गए, अर्लिंग हॉलैंड हो गए और डॉनी मालेन हो गए, इन तीनों के लिए मेरे पास स्पॉट नहीं है। दूसरा, ये तीनों बहुत इनकंसिस्टेंट है, किसी मैच में ओनिसिवो गोल मारेगा, किसी में बुरकार्ट मारेगा, किसी में ली मारेगा। इवन मैं गलत नहीं हूँ तो बुरकार्ट ने तो लास्ट आठ या नौ मैचेस से स्कोर ही नहीं किया है, ऑल्दो इनका टॉप स्कोरर है सात गोल तीन असिस्ट के साथ, लेकिन वो सभी गोल्स पहले हाफ ऑफ द सीजन में है। अभी रिसेंट फॉर्म बिल्कुल अच्छी नहीं है, ली ठीक ठाक प्लेयर है, चार गोल दो असिस्ट किया और ये डिफेंसिव वर्क भी करता है। तो मे भी अगर आप मालेन पिक ना करके वुल्फ ले रहे तो फॉरवर्ड में ली ले सकते हैं। ओनिसी वो एक और अच्छा प्लेयर है, तीन गोल सात असिस्ट है इसके, लेकिन ये भी रिसेंट फॉर्म इसकी भी बिल्कुल अच्छी नहीं है। तो मैं मान लीजिए अब मैं फॉरवर्ड में किसी को पिक करता भी तो किसको करता, अगर मैं ओनिसियो पिक करता फ्लॉप हो जाता, इसके प्लेस में बुरकार्ट मार देता तब भी मेरा लॉस हो रहा था। अगर मैं ली पिक करता इनके प्लेस में ली फ्लॉप होता, ओनिसियो बुरकार्ट में कोई मारता तब भी लॉस हो रहा था। इस वजह से मैंने तीनों ही पिक नहीं किए हैं और मैं गया हूँ वहाँ पे डॉर्टमंड के तीनों प्लेयर्स के साथ, क्योंकि मुझे आज डॉर्टमंड के लिए मस्ट विन मैच है, मुझे लग रहा है उनके प्लेयर्स अच्छा कर सकते हैं। तो ये माइंस की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। फिलहाल जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे ये दोनों defensive midfielder Barreiro Stark, defence से नियाकाटे, विडमर, मार्टिन में आप कोई दो को पिक कर सकते हैं। गोलकीपर एक ऑप्शन हो सकते हैं। बाकी अगर आपको फॉरवर्ड में किसी के साथ जाना ही है ली ओनिसियो में किसी के साथ जा सकते हैं। बुरकार्ट की रिसेंट फॉर्म बहुत खराब है, ऑल्दो गोल्स मार सकते हैं लेकिन अभी फॉर्म अच्छी नहीं है। तो ये माइंस की प्रोबेबल इलेवन थी। बाकी ये इनके सीजन के स्टेट है अभी तक के बुंदेसलीगा के। अभी जो मेरी प्रिडिक्शन है मैं एक टू नील या एक थ्री वन डॉर्टमंड विक्ट्री के नहीं टू वन डॉर्टमंड विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने डॉर्टमंड के लिए, दो डिफेंडर यहाँ से चैन और शुल्स, यहाँ से नियाकाटे और विडमर मैंने पिक कर लिए हैं। बाकी स्टैच और बरेरो दोनों डिफेंसिव मिडफील्डर पिक किए। बेलिंगम है, हॉलैंड मेरे कैप्टन है और डॉनी मालेन और जूलियन ब्रांड मैंने पिक कर लिए। कैप्टनसी सेफ हॉलैंड ही रहेंगे। अगर आप डॉर्टमंड फेवर कर रहे हैं वाइस कैप्टनसी में आपके पास ब्रांट, मालेन, बेलिंगम तीन तीन अच्छे ऑप्शन है। डिफेंस में इवन चैन भी है। बाकी अगर आपको लगता है अपोनेंट मारेगा तो आप उनका जो भी फॉरवर्ड प्लेयर लेंगे उसमें से किसी को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी with proper captain vice captain आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।